गाइज ये है मेरे पास Realme GT Master Edition और इस फ़ोन में जो है Call Recording का option भी दिया गया है, लेकिन इसमें जो है Call Recording सेटिंग्स का option इनेबल नहीं है, यानी कि हमें दिखाई नहीं देता है। अगर हम डायलर में जाते हैं और यहाँ पर जो सेटिंग्स है यहाँ पर देखेंगे तो आपको यहाँ पर जो है Call Recording का कोई भी option नज़र नहीं आएगा। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि Call Recording को किस तरह से इनेबल किया जाता है इस फ़ोन में, क्योंकि इसमें जो गूगल डायलर दिया है उसमें Call Recording इनबिल्ट आती ही है, लेकिन यहाँ पर कोई भी option देखने को नहीं मिलता है, जिसकी वजह से हम जो Call Recording के ऑप्शंस होते हैं उन्हें एक्सेस नहीं कर पाते। तो आज हम देखेंगे किस तरह से Call Recording का option हमें यहाँ पर लाना है। तो इसके लिए सबसे पहले हम जाएंगे हमारे फ़ोन की सेटिंग्स में। यहाँ पर फ़ोन सेटिंग्स को ओपन कर लेंगे और इसके बाद आपको यहाँ पर option मिलेगा ऐप मैनेजमेंट। तो ये जो है ऐप मैनेजमेंट का option, इसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पर जो है आपको ऐप लिस्ट मिल जाएगी। ऐप लिस्ट पर आपको क्लिक कर देना है और इसके बाद जो दो डॉट्स यहाँ पर है, यहाँ पर क्लिक करके शो सिस्टम पर क्लिक कर देना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको सर्च बार में टाइप करना है फ़ोन सर्विस। यहाँ पर जो है आपको फ़ोन सर्विस टाइप करना है। फ़ोन भी टाइप किया तो भी यहाँ पर आपको दिख जाएगी फ़ोन सर्विसेज। तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ क्लिक करने के बाद जो स्टोरेज यूजेस है आपको यहाँ पर क्लियर कैश और क्लियर डेटा कर देना है। यहाँ पर ये काम हमें कर देना है। फिर हम चलेंगे बैक। बैक जाने के बाद आपको फ़ोन मैनेजर यहाँ पर दिखेगा और फ़ोन कॉल एसएमएस स्टोरेज, ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर फ़ोन कॉल एसएमएस स्टोरेज जो है इसका भी हम स्टोरेज यूजेस में जाएंगे और क्लियर कैश कर देंगे। इसके बाद फिर से यहाँ पर फ़ोन मैनेजर जो है यहाँ पर जाकर स्टोरेज यूजेस में जाकर क्लियर डेटा यहाँ से हम इसका कर देंगे। इतना सारा काम करने के बाद हम जो है बैक चले जाएंगे और बैक जाने के बाद हमारे फ़ोन को जो है हम कर देंगे रीस्टार्ट। और जो फ़ोन है अब हमारा हम रीस्टार्ट करेंगे। स्विच ऑफ किया तो भी चलेगा या तो फिर रीस्टार्ट किया तो भी चलेगा। तो फ़ोन को जो है मैं अब रीस्टार्ट कर रहा हूँ। तो जब तक फ़ोन रीस्टार्ट होता है तो हम थोड़ा सा वेट कर लेंगे। तो गाइज यहाँ पर फ़ोन जो है रीस्टार्ट हो रहा है। Realme का लोगो जो है यहाँ पर आ चुका है और फ़ोन जो है अब रीस्टार्ट होने वाला ही है। इसके बाद हम देखेंगे क्या हमारा जो Call Recording का option है वो हमें सेटिंग्स में देखने को मिलता है या नहीं मिलता है। तो यहाँ पर मैं पासवर्ड डाल देता हूँ और हमारा फ़ोन जो है रिस्टार्ट हो चुका है। फिर से चलते हैं डायलर में और डायलर में जाने के बाद यहाँ पर जो तीन डॉट्स है और जो सेटिंग्स का option है यहाँ पर देखते हैं। तो सेटिंग्स के option में हम आ चुके हैं और अब यहाँ पर देखते हैं कि Call Recording का option हमें देखने को मिलता है या नहीं। तो दोस्तों अभी भी Call Recording का option जो है यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है।
तो गाइज़ हमें अभी भी फ़ोन की सेटिंग्स में Call Recording का option देखने को नहीं मिलता, मिला तो हम फिर से चलते हैं सेटिंग्स में और फिर से हम जाएँगे ऐप मैनेजमेंट में। तो यहाँ पर जो है हमारा ऐप मैनेजमेंट का जो option है, ये इसमें जाएँगे, ऐप लिस्ट में जाएँगे और दो डॉट्स पर क्लिक करके शो सिस्टम करेंगे और यहाँ पर सर्च करेंगे फ़ोन। तो यहाँ पर जो है फ़ोन ऐप जो है, हमने ये तीनों का डेटा जो था वो क्लियर कर दिया था, लेकिन ये जो फ़ोन ऐप है इसका नहीं किया था, तो ये रह गया था। तो इसका जो है स्टोरेज यूजेस पर क्लिक करके क्लियर कैश और क्लियर डेटा हम यहाँ से कर देंगे। और अब फिर से एक बार देखते हैं क्या हमें हमारे फ़ोन का जो Call Recording का option है वो देखने को मिलता है या नहीं। तो अब चलते फिर से डायलर में और यहाँ पर तीन डॉट्स पर क्लिक करके यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करते हैं और आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है Call Recording का option आपको यहाँ मिल जाएगा। तो ये जो है Call Recording का option जो पहले नहीं दिखाई दे रहा था वो अब इनेबल हो चुका है। Call Recording के option पर क्लिक करके आप यहाँ से जो है रिकॉर्डिंग को डिलीट कर सकते हो या तो कोई टाइम सेट कर सकते हो, after seven days, after fourteen days, after thirty days. तो ये जो option है आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। और आप यहाँ पर जो है number not in your contact, इनके अगर यानी जो कॉन्टैक्ट्स आप के फ़ोन में नहीं है उनके Call Recording करना चाहते हो तो यहाँ से इस इसे इनेबल कर सकते हो। सिलेक्टेड नंबर्स को भी आप Call Recording में डाल सकते हो। तो ये सारे जो option है आपको नए मिल जाते हैं Call Recording की सेटिंग्स में। तो इस तरह से आप अगर चाहते हो तो अपने फ़ोन में Call Recording की जो नई सेटिंग्स है इनेबल कर सकते हो, जैसे कि मैंने अभी इस वीडियो में बताया है। अगर आपके फ़ोन में भी ये जो Call Recording का option है यहाँ पर शो नहीं कर रहा है तो आप इस तरह से अपने फ़ोन की Call Recording की ऑप्शंस को इनेबल कर सकते हो। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। बहुत ही जल्द मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।